नमस्कार न्यूस वर्ल इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ काविंदर चोहान चलिए बुलिटिन की शुरुआत करेंगे उत्राखंड के पूर मुख्यमंतरी हरीश रावत आज हरिद्वार पहुचे जहां उन्होंने चौधरी चरण सिंग को शद्धांजली अर्पित की और अपने ट्वीट से कॉंग्रेस में हड़कम मचाने वाले उत्राखंड के पूर मुख्यमंतरी और कॉंग्रेस के आप मीडिया के दोस्तों के प्यार स्नेज सब के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मुझे केवल एक बड़े अमर गीत की दो लाइने थोड़े से संशोधन के साथ गानी है कदम कदम बढ़ाए जा कॉंग्रेस के गीत गाए जा ये जिन्दगी है उत्राखंड के वास्ते उत्राखंड पर लुटाए जा पूर मुख्यमंतरी हरी श्रावत से मिलने के लिए उनके घर पर उत्राखंड करांती दल के वरिष्ट नेता काशिर सिंग एरी और पुषपेंदर तरपाठी समीत कुछ और नेता पहुंचे थे बताए जा रहा है कि इस मुलाकात का मकसद मौजूदा घटना करम से जुड़ा हुआ है और पूर मुख्यमंतरी हरी श्रावत ने नेताओं से प्रदेश की मौजूदा राजनेति घटना करम और स्थितियों को लेकर बाचीत की है वहीं किच्चा विदानसबा शेत्र में विधायक राजेश शुकला नगला पंतनगर नगर पालिका के अधिसूचना जारी कराकर देहरादून से पंतनगर पहुचे जहाँ पर उनका पंतनगर नगला शेत्र के निवासियों ने पंतनगर एरपोर्ट पर जोर दा स्वागत किया विधायक राजे शुकला ने कहा कि विधानसवा शेत्र में लालपुर नगला नगर का रूप ले चुका है जिसको नगर पंचायद बनाने की मुख्यमंत्री ने खोशना की थी, नगला पंत नगर शेत्र जो की त्रीस तरिय पंचायद चुनाओ से बंचित था, शहर और गाउं की सोविधाओं से बंचित, नगला पंत नगर शेत्र को मुख्यमंत्री की खोशना के बाद से नगर पाल यहीं से हम पढ़े हैं यहीं बगर में टीडी सी है उसका हिस्सा रहेगा वहां से हम लोगों का जुड़ा हो एक किसान की रूप में भी रहा है पंत नगर नगर पालिका बंकर दर्शो को वहीं सितार गंज महराजा अगर सेंटरस्ट में शहीदों के लिए शोक्ष रधांजली सभा और शांतिपाठ का आयोजन किया ख्या जिसमें पूर्व सैनिकों ने जनरल विपिन रावत और अन्ने 14 शहीदों को शद्धांचली अर्पिक की शोक्ष सभा में स्कूली छात्राओं ने शहीदों के सम्मान में देश भक्ती के गीतों का गायन किया सभा में मुख्य अतिती पूर्व मुख्यमंत्री विजय बहुणा ने शहीदों को नमन करते हुए उन्हें पुष परपित करते हुए भाव भीनी शद्धांचली थी है कि अपनी देश की सुलक्षा करते वे हमारे जो सीडियस थे सीफ आफ आर्मी स्टाव हमारे बीपिन दाउच जी वो एक दुरगटना में मारे गए हमारे सभी लोगों के तरह आज उनको शर्दांदली दी जा रही है एसे बीर हमारे देश के सिपाई है जो बॉर्डर में अपने खून की होली खेलने के बाद हमारे देश से सुर्खशा करते है वो यह सबूत है जिन लोगों ने गोली खाने के बाद हमारे देश का बाल-माकर नह परद्धिया हमारे बॉज हमारे लिए प्रेड़ना है और उत्राखन के लिए तो बहुत गौरप की बात थी कि पहला चीफ अफ दिफेंस स्टाफ हमारे उत्राखन से दिवावजी हुए और 8 संबर का दिन तो बहुत ही दुखत दिन था हमें तेरा वीर अपने अप्शनों को दिया लेकिन जैसे मैंने कहा कि सही सग्धान जली यह होगी कि हम जो भी लोग हैं चाहर रपारी हों कमचारी हों अधिकारी हों हम भी अपनी भूमिकानी भाएं इमान दारी से लिष्ठा से कारी करें और इस देश को मजबूर बराने के लिए अपनी योगदान बे समाज में तर्यम कांग्रिस पर जोरदार हमला बोलते हुए लोगों से सपा को मजबूत करने का आवान किया है जोरान पार्टी की राश्टर प्रवक्ता नाहिद लारी ने कहा कि समाजवादी विचारधारा पर जब से ये मनुवादी विचारधारा लाई गई है तब से देश लगातार गर भाजपा ने कुकर्म किये हैं जनता में तरही तरही है जनता बदलाव चाहती आप काशिपूर देखिए कोई विकास का काम नहीं हुआ काशिपूर में भाजपा ने आपसे वोट मांगे थे कि काशिपूर को जिला बनाएंगे क्या जिला बनाया काशिपूर को नहीं जिला नहीं बनाया, इसले जंता में बहुत आक्रोश है, कोई विकास का काम नहीं हुआ, महिला उतपीडन्चरंपor है अरे उत्तरे प्रदीश में तो महिला उतपीडन्चरंपor है, वह तो भाजबा नेता कारीकरता करी रहे हैं, उत्राखन भी इससे जूता नहीं है उधारण के तौर पे नेगी ने जो एक महिला के साथ वो सब को मालूम है वो जग जाहिर है उतरकाशी के गंगोत्री धाम के पुरुहेत और पांच मंदिर समिती ने उतराखन बीजेपी नेता पूर्व पाध्यक्ष विकास परिशद सूरत राम नौटियाल का देवस्थानम बोर्ड भंग होने पर हार्दिक आभार चताया और उनकी तरफ से देवस्थानम बोर्ड की लडाई में दिये गए अपूर्व सहयोग के लिए धन्यवाद दिया है मा गंगा से उनके उजवल भविश्य की कामना करते हुए सभी पूरोहितों ने अपना आशरवाद दिया जितने भी जनप्रतिजनी दी जितने भी हमारा जिस जिस महानुभूतियों ने हमारा सहयोग किया है हम सब आप सबी के आभारी हैं और आज हम माननिय शुरत राम नोटियाल जी का आभार बेत करने आया गंगा मईया उनका मार्ग प्रशस्त करे कॉंग्रेस के राष्टे सचिव और मंगलौर से विधायक काजी निजामुदीन से हरी शरावत के बयान पर और गुडबाजी को लेकर हमारे समबादाता ने खास बात चित की इस वरान क्या कुछ कहा काजी निजामुदीन ने आप भी जरा इसको सुनी है हमारे साथ कॉंग्रेस के राष्टे सचिव काजी निजामुदीन जो मंगलौर से विधायक है और उत्राखन की राजनीदी में एक बड़ी सक्सियत है वो मौझूद है उसे बात करते है जमनिल भाई क्या कहेंगे कॉंग्रेस में जो गुडबाजी सामने आ रही है यहां लोगतंतर है पार्टी में कोई बी अपनी राए रखने के लिए बिलकुल इच्छुक है अगर यहीं यहीं बीजेपी से मुकाबला करूँ तो पिछले पांस साल में तीन परदेशादेक्स बदल लिए तीन मुख्य मंत्री बदल लिए हर्दुआर के सांसद को केंद्रिय मंत्री से हटाया अलमोडा के सांसद को केंद्रिय मंत्री से हटाया वो अपनी बात कह भी नहीं सकते अब सब पार्टी के लोग बैटकर दिली में एक खटे सभी लोगों की राय मानी जाएगी सुनी जाएगी उनको जो कमी लगी उसको सबके स्थामने रखकर उसका समाधान निकाल कर पार्टी एक जूठ होकर जनता के हित के लिए चुनाओं में उतरेगी किा कही रावज जी कॉंगरेस पे दबाओं नेम framework के लेकर उन्होंने अपने मन की बात की यूच में फूरे चूट और अधिकार है इसमें कोई डिक्टेटर्शिप नहीं है, हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है, किसी को कोई तकलीफ होती है, मुझे को भी कोई तकलीफ है, मैं भी खुली बात कह सकता हूँ, लेकिन भाजपा में और कॉंग्रेस में यही फर्क है, कि यह गांधी वादी पार्टी है, इसमें आना लग रहा है, और चर्चा हैं कि वो UKD में को यहाँ पर मुट कर सकते हैं, उत्राखन में, कितनी सच्चा है, आपने सवाल ऐसा किया, जिसका जवाब देने का मैं सोच भी नहीं सकता, और रावजी एक समंदर है, अब समंदर के साथ किसका मेल मिलाव हो सकता है, वो कॉं और कॉंग्रेस उनको और कॉंग्रेस उनकों में वो उसके बाहर तो वो इतना बड़ा सोत्र हैं पानी का, और चोटा मोटा सोत्र तो भाज आएगा उनके साथ, आप कांग्रेस के राष्टे सचीव हैं, क्या आपको भी तलब किया गया है? तलब शब्द नहीं, एक हम लोगों की मीटिंग है, मैं भी उन लोगों में हूँ, कल को दस बज़े पहुशने के लिए कहा गया है, हम सब लोग वहां होंगे, और सभी लोग बैठ कर एक खुली चर्चा करेंगे, जो भी जिसकी जहां कोई समस्या होगी, उस समस्या के समध एक जूट है, और जल्द ही सभी गुट बाजी खतम कर दे जाएंगे, अपने सही होगी, अकीली के साथ, मुम्मुर अजीम, नीज़ोर इंडिया, वहीं मंगलौर विधाय काजी निजामुद्दीन की तरफ से कजबे में पूर प्रधान मंत्री और किसान मसीहा चौदरी च करेंड सिंग की समर्ती पर पुष परपित किये, मंगलौर में आयोजित जैमती में कॉंग्रेस के कई वरिष्ट नेताओं ने भाग लिया, इसी कारिकरम में पहुंचे कॉंग्रेस के पूरु प्रधेश अध्यक्ष और नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंग ने हरीश रावत के ट्वीट पर कहा कि सभी कॉंग्रेस कारिकरता एक है, हरीश रावत जी उनके सीनियर नेता है, उनके किसी भी बयान पर टिपपड़ी नहीं की जा सकती 22 में उत्राखन राजिक के अंदर कॉंग्रिस सरकार बनाने जा रही है, सत्ता में वैठेवे लोगों ने 2017 के विधानसवा चुनाव में जो वादे उत्राखन के लोगों से किये थे, उन वादों पर सरकार खरी नहीं उत्री है आज किसान भी आहत है, नौजवान साथी रोजगार के लिए संगर्श कर रहे हैं, बढ़ती ही महंगाई ने सबका जीना दूरब कर दिया है, कोरोना की महामारी से लड़ने में सरकार पूरी तरीके से अक्षम सा भी तुई थी आया गया है, उनके विचार पार्टी के आला कमान सुनेंगे, कल उनका एक दिन पहले ट्वीट आया है और बुलाकर उनसे पार्टी हाई कमान उनसे बायत करेगी, वही वहीं बताएंगे कि कहां क्या उनकी नहीं सुनी जा रही है, और जो नहीं सुन रहा होगा, जो तालमे पार्टी को आप देखें, तो पांस साल सत्ता चली, और पांस साल में उनके तीन परदेश अध्यक्स बदले, और तीन ही उनके मुख्बंतरी बदले, तो छे लोग आला पत्से उनके बनाएगे और हटाएगे उत्राखंड में 2022 के विधानसभा चुनाओ को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है, जहां राजनितिक पार्टियों ने जोर शोर से तैयारियां शुरू कर दी है, तो वहीं अधिकारी स्तर पर भी मीटिंग का दोर जारी है आपको बता दें कि आज हरिद्वार के डाम कोठी पर यूपी और उत्राखंड के जिला स्तर के अधिकारियों के बैठक होई, जिसमें 2022 के विधानसभा चुनाओ की तैयारी को लेकर चर्चा की कई क्योंकि उत्रापरदेश के कई जिले उत्राखंड की सीमाओं से लगते हैं, हरिद्वार के जिला अधिकारी विनाश शंकर पांडे ने बताया कि 2022 के विधानसभा चुनाओ को लेकर दोनों जिलों के अधिकारियों की बैठक करवाई गई है आज जो विधानसभा चुनाओ आगामी होने है उसको लेकर के जो बॉर्डर डिस्टिक्स की मीटिंग होती है उसी क्रम में हम लोग यहां पर आये हुए है आपको भी डियम अरिद्वार साब ने पूरी जानकारी दी है जो बैठक में ने रड़े हुए है तो विशे सुरूब से जो विवस्थाएं चुनाओ को लेकर होती है खास करके जो बॉर्डर के एरिया है उसको कैसे उसके किस तरह की विवस्था बनानी है और इसके अलावा जो है जो अबैत शराब का संचरण या श्रस्त्र का संचरण इसके संबन्द में जो बैठक में वो सारे विचार विमर्ष हुए है। वहाँ के SSP और और भी Officials हैं हुए है। के साथ सत्ता पर काबिस होगी। के पूरी कोशिस किया और उन्हीं के चक्रू में अभी सभी लोग नेता हैं आपने अपने पाक्षी रखते हैं आपने बाते रखते हैं। और एक इस तेम्त रण्डी के से बनिया है कि हमने इस पे भाजपा को उत्राखंड से भगाना है। उत्राखंड में नेता प्रतिपक्ष प्रितम सिंग आज मंगलौर में चौधरी चरंड सिंग की पूर्णितिति में शामिल हुए। वहीं इस दौरान हमारे समवाद दाता ने उनसे आने वाले विधानसभा चुनाव समेत कई मुद्दों को लेकर बात की। क्या कुछ कहा प्रितम सिंग जी ने आप भी उसको सुनिये जरा। प्रितम सिंग जी मौजूद है जो नेता प्रतिपक्ष है और पूर अध्यक्स भी रैसुक हैं कांग्रेस के। हरी सावत के एक वयान ने कांग्रेस में हल्चे मचा दी है। आज डिल्ली से फर्मान आया है कि जितने भी वरिष्ट कांग्रेसी हैं उनको तलब कर लिया गया है। प्रितम सिंग जी मौजूद है इनसे बात करते है। प्रितम सिंग जी क्या कौन मगर मचले। अगर आप हरिष रौष्जी की ट्wee TV को देखेंगे। तो उन्होंने इसका को का है कि जिस दरिया में तेहना है। उस दरिया में ऐ साथ के बहुत सारे मगर मच्छ है। उन्होंने परिक्ष्ण सिंग परिष्ण उसका का थिस काहा है। वी राष्टेनित्व तुर्जु समय समय पर हम को वार्था के लिए बुलाते हैं परदेश की स्थितिए क्या है उस परिपेक्ष में हमको बुलाए जाता है और सत्त्त चलने वाली प्रकिर्या है उसी परिपेक्ष नूह भुलाय है जग जाहिर है कि कॉंग्रस में गुटबाजी है, कॉंग्रस दो गुटों में बटी वी है, एक गुट आपका है और एक खरीश्रावद जी को गुट है, काफी लंबे समय से आपके जितने भी समर्तक हैं, वो खरीश्रावद जी के प्रोग्राम में दिखाज नहीं देते, ऐस मुझे देता है, उस दाइत का निर्वन करने का काम करता हूँ, क्या पंजाब की तरह यहां देखने को मिलेगा, अमलेंदर सिंगी, नहीं ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, दोजार बाइस में, कॉंग्रिस जो है, उत्राखनराई जी के इंदर सरकार बनाने जा रही है, क्या वज़े मान रहे है, क्या गुटबाजी की यही वज़े है, एक एक चेरा कौन होगा, होगा, नहीं होगा, यह फैस्ता लेने का अधिकार प्रीतम सिंको नहीं है, यह अधिकार राष्ट नेतुत में नहीत है, वो इस परिपेक्ष में जो है, निर्ने लेंगे, अब उन्हों फीट काई इस कांगरेस जीत पाएगी इस तरिकते हैं गुटबाजी कहां से आगे है, राषी ने ट्टीट किया है, और पहले भी आप से कह चुका हूं, अगर आपने अपने तीट को पड़ा होगा, तो उन्होंने है, तो फें ले आप ने अग्यों हमें अधिकित थित को तो यह सथा पर प्रिसम सिंग जी जिनका साफ तोर से कहना है कि कहांगरस में कुटबाजी नहीं है लेकिन कुटबाजी जग जाहिर है अपने सेयों कि अकील अमद के साथ मैं मुहम्मद अजीन निज्वर्ड इंडिया हरिदवार मंगलौर तो टीरी गड़वाल में विधानसभा चुनाओं के मद्य नजर राजनेतिक दलों के कई विधानसभा कारिकरम शुरू हो चुके हैं सभी पार्टिया महिलाओं और सैनिकों को अपने पक्ष में करने में जुट कई हैं इसी कड़ी में देवप्रियाग विधानसभा सीट के कीरतिनगर ब्लॉक में 400 से जादा आंगनबाडी महिला कारिकरताओं को पूर्वशिक्षा मंतरी मंतरी प्रसाद नैथानी ने सम्मानित किया इस दोरान उन्होंने कारिकरताओं को उनके कोरोना काल में किये गए कारियों को देखते हुए इसम्मती चिन नभी भेट किये हैं परदानों को जो संबाद की बात कर रहे हैं आज तक परदानों को उन्होंने पूछा कभी सरमें यही कैना चाहते हुए जहां पक्छ और विपक्षक की तो कोई बाती नहीं है आज यहाँ पर जो प्रोग्राम रखा गया यह पार्टी से लेके नहीं था, यहाँ पिर सिर्फ बात थी महिलाओं को सम्मान देने की, उनका हग देने की, जो कि आज मंत्रिपरसान ने थानी जो द्वारा दिया गया और सबसे बड़ी कुशी की बात है कि हम महिलाओं को सम्मा लोग की तरफ से राजकेंटर कॉलेज में NCC के पचास चात्र चात्राओं को प्रधाना ध्यापक रविंदर सिंग के सहयोग से यातायात नियमों की जानकारी दी गई और पैंफलिट भी बाटे गए, सडक दुरगटनाओं में नाबालिक की तरफ से स्कूटी या बाइक च लाते समय फोन पर बात करना भी बड़ा कारण बन रहा है इस दिशा में दुरगटनाओं को रोकने के प्रयास की पहल में या अभियान जारी किया क्या है तो यह दुरगटनाओं के मुख्य कारण होते हैं कि दुरगटनाओं सब्याव पिछेतरों में हम वहाँ पे भी डेंजर जोनों पे भी हम देख रहे हैं कि कोई ओवरी स्पीड ना हो, कोई नसे में ना हो, इन चुज़े वह फोकस किया जा रहा है तो जहां एक और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की तरफ से स्वच भारत अभ्यान बड़े पैमाने पर चलाय जा रहा है तो वही नगर पंचायत लालकुआ इसे पलीता लगाता नजर आ रहा है बता दे कि यहां जवाहर नगर में बने सारवजनिक सोचाले की हालत बद से बत्तर है दरवाजे तूटे पड़े हैं तो वही नालों में पानी नहीं है यहां स्थानिय लोग और आवागमन करने वाले लोग सोचाले का लाभ उठाते हैं मगर बद से बदतर व्यवस्था की वज़ह से स्थानिय लोगों और रहागीरों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है और यहां देखने आते हैं लोग लेकिन कोई स्था की कोई सुनवाई नहीं होती है इस पानी के टंकी में पानी नहीं आता है सोचाले के दर्वाजे सारे तूटे पड़े हैं नाली सारी तूटी पड़ी हैं इसके लिए कई वार कह चुके हैं आज कल आज कल करते रहते कापी समय हो गया है चमोली में घाट ब्लॉक के दूरस्थ गाओं घुनी में एक ही परिवार के पाँच लोगों की संदिग्ध परिस्तियों में मौत का मामला सामने आया है मृतकों में परिवार के मुख्या उनकी पत्नी और तीन बच्चे शामिल है मौके पर उपजिलादिकारी चमोली सहित राजस्व रेगुलर पुलिस की टीम मौके पर पहुँच कर मामले की छान बीन कर रही है पिलाल मौत के कारणों का अभी कुछ भी पता नहीं चल पाया है थराली में उस वक्त बहुत ही भावुक माहौल पर नहीं पर नहीं पर नहीं चार्ज सुल्तानपुर अंगुर के दुआरा एक इसमंगलर असद निवासी कुनहरी को पकड़ा गया था जिसके कबजे से 9.5 गराम थराली में उस वक्त बहुत ही भावुक माहौल पैदा हो गया जब माननदा देवी की उतसब डोली मंदर गर्वग्रह से बाहर आकर अपने माय के सिद्ध पीठ कुरुण के लिए चलने लगी उस समय उनके ननिहाल वालों के आँखों से आंसू बह रहे थे और उन्हें विदा किया जा रहा था हालाकि अभी कुरुण गाओं के लोगों को ननदा देवी के उनके गाओं यानि सिद्ध पीठ कुरुण मंदर में पहुचने में काफी समय लगीगा लेकिन अब वो सभी ये माननन्दा के साथ साथ चलेंगे हमारे हां से जो लोग अब इसके राज होने जाएंगे आज मा भगोती अपने ननिहाल से अपने माई के सिद्ध पीठ कुरुण के लिए प्रस्तान करेंगी और माता भगोती का आशिरवात सभी भस्तों के उपर बना रहे मानन्दा बधान की इस्ट कुल देवी है और मानन्दा का आशिरवात सभी के उपर बना रहे मानन्दा हमारी ध्यान है और आज मा भगोती अपने माई के के लिए प्रस्तान करेंगी सभी भक्त जो लोग है वो प्रसंद भी है और दुखी भी है तो कि मा अब यहां चै मेरे बाद फिर आएंगी भादो के मैंने तो इसलिए सभी के उपर मा भगोती नंदा की किप्वा बनी रहे गदरपुर की एक धर्मशाला में अंतराष्ट्रे हिंदू परिशत का मिलन कारिकरम आयोजित किया कारिकरम के दौरान अंतराष्ट्रे अध्यक्षर प्रमीड तोगडिया का कारिकरताओं ने जोरदार तरीके से स्वागत किया इस दौरान प्रमीड तोगडिया ने कहा कि सुरक्षित हिंदू के साथ हिंदू समाज के प्रती 10 सूत्रे कारिकरम है हिंदू समाज को लेकर हम जागरण करते हैं तो डॉक्टर प्रवीत तोगडिया का ये कारिक्रम था जिसके लिए वो आज गदरपुर पहुंचे बहुत बड़ी आनंद की बात है हिंदू के संगर्ष और कौट के निर्ड़े से राम मंदिर बन रहा है और इसलिए पुरा देश का हिंदू समाज अभिनंदर के पात रहे राम मंदिर बनाने का स्रे किसी एक व्यक्ति को या दल को नहीं लेना चीए क्योंकि हम जन्मे नहीं थे तब भी साड़े चार सो वर्सों से राम मंदिर का संगर्ष चल रहा है यदि मैं या मेरा दल स्रे लेता हूँ तो राम मंदिर के लिए बलिदान होने वाले साड़े चार लाख लोगों का अपमान है मैं यदि राम मंदिर का स्रे लेता हूँ तो बलिदान होने वाला कारसेवों का अपमान है इसलिए राम मंदिर बनाने का स्रे पूरा हिंदू समाज को और इसलिए हमें पूरा हिंदू समाज का अभिनन्दन करना चीए कोई व्यक्ति अपना स्रेय लेकर कोई दल अपना स्रेय लेकर राम मंदिर अभियान को दुसित न करे ऐसी मेरी प्राथना है नैनिताल के व्यापारियों ने व्यापार मंडल अध्यक्षे किशन सिंग नेगी के अध्यक्षता में बैठक कर नगरपालिका प्रिशासन की तरफ से जबरदस्ते लाइसेंस परधती थोपने पर कड़ी नाराज़गी जताई राम सेबक सभा में एक बैठक आयोजित की गई जिसमें नेगी ने कहा कि जिस तरह से राज़सरकार व्यापारी वर्ग से लाइसेंस शुल्क लेती है उसी तरह लिया चाए नगरपालिका की तरफ से शुल्क लिया गया तो व्यापार मंडल व्यापारियों को लेकर सडकों पर उतराएगा लागू की जा रही है तो हमारे व्यापारियों का महना है कि राज़सरकार द्वारा जो लाइसेंस पद्दती लागू की जाए उसे रखी जाए और नगरपालिका द्वारा इस समन्द में कोई लाइसेंस पद्दती शुकर नहीं है तो फिलाल कले उस बॉलेटिन में इतना ही बाकि देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को दिखने के लिए आप बने रहेगा निउस वर्ल्ड इंडिया के साथ धन्यवाद झाल